अब्राहम लिंकन ने अमिरिका में 15 बार चुनाव लड़ा था और हार गया था फिर भी धेर नहीं टूटा उसके बाद फिर चुनाव लड़ा तो जीत गया और राश्टफती बना था एक चीटी दिवाल पर चड़ती है बीस बार गिरती है लेकिन धेर नहीं टूटने देती है एक किसी बार उपर चड़ जाती है जहां उसको जाना है उसी मंजिल बिल जाती है जिनका धैर तूट जाता है मिलने वाली मंजिल भी चूक जाती है और जिनका धैर तूट तूट कर भी नहीं तूटने पाता है ना मिलने वाली मंजिल भी उनको मिल जाती है इसलिए धैर को तूटने पाता है और चार चीजों की परिच्छा मुशीबत में होती है दुख में होती है धीरज धर्म मीत्रे अरुनारी आपतिकान परकिये चारी धीरज धर्म मीत्रे अरुनारी आपतिकान परकिये चारी धीरज धर्म मीत्रे अरुनारी आपका धर्म आपके मित्र और आपकी इस्त्री की परिच्छा आपत्य में होती है जिसमें तुम संकट में होते हो ऐसे तो हर दोध पिने वाले मित्र तो बहुत मिलते हैं और खून देने वाले मित्र बहुत कम होते हैं एक छोटी सी जीवित कथा है जिसमें मजनू लेला के पीछे भाग रहा था लेला के पिता को न गमारा हो गया डंडों से मजनू की पिटाई करवाया और लेला को पकड़ कर कमरे में बंद कराया कि तो बाहर नहीं जा सकती है मर्यादा का सवाल है तो लेला ने कहा पिता जी ठीक है मैं नहीं जाओंगी पर मजनू के लिए कुछ खाने पीने का प्रवंद कर दो नहीं तो मर जाएगा तो आपको पाप लगे और केस लग जाएगा तो लेला के पिता ने कहा कि इतना तो कर दूँगा होटल के मेनेजर से जाकर बुकिंग करा दी कि अगर मजनू इधर से निकले तो उसको दूद पिला देना कुछ खिला देना पूरे शहर में पूरे छेतर में सुचना प्रशारित हो गई कि मजनू को दोध पीने का इंतजाम होटल में कर दिया गया है दूसरे दिन सवेरे सेकडो मजनू की लाइन लग गई दोध पीने के लिए सब नकली मजनू इकठे हो गए बोले मैं भी मजनू हूँ मैं भी मजनू हूँ होटल मेनेजर ने सब को दोदध पिलाया ऐसे ऐसे मजनों गई भसमा सुर दो-दो लीटर भी दोदध पिया कुछ लोग तो हद कर देते हैं चाई भी पीते हैं तो एक लोटा भर पीते हैं कर दोद भी पीते है तो आदी बाल्टी पी जाते हैं अब बाटी भी खाते हैं तो दस बाटी, बीस बाटी, भगवान बचाए, दस बाटी में तो भेंस भी छक जाएगी, भस्मा सुरह, भस्मक बीमारी, जो खाते सब भस्म हो जाता, तो जो शाम को लैला का पिता पेमेंट करने आया, तो पेमेंट हजारों रुपियों में बना, तो लैला के पिता ने कहा किया, ये मजनु ने इतना दूद पिया, ये सो लिटर दूद का पेमेंट, बुले आपका एक मजनु होगा, लेकिन यहां तो मजनु की लाइन लगे हु मन बड़ा दुखी हुआ, मन्जस में पढ़ गया, क्या करूँ, लेला से जाकर कहा कि मैं तेरे मजनु को दूद नहीं पिला पाऊंगा, क्योंकि वहाँ सैकड़ो मजनु दूद पिये हैं, हसारों का पेमेंट करना पड़ा। लेला ने कहा, असली मजनु को पहचानने के लिए पिताची एक काम और करो, होटल मेनेजर से बता दो, कि जो मजनु दूद पीने आएगा, उसका एक बोतल खुन निकाला जाएगा, क्योंकि लेला बीमार है, उसको खुन की जरूरत है। दूसरे दिन जब मजनु सब दूद पीने के लिए कठे, ये दूसरे दिन पान सो मजनु लाइन में लगे, क्योंकि फिरी फोकट दूद मिल रहा है, तो मजनु बनने हम क्या बुरा, होटल मेनेजर ने डॉक्टर को बिठाया, कहा इनका एक बोतल खुन निकालो, लेला बी ऐशी कितने दोस्त के वल दूद पीने वाले होते हैं, खोन देने वाले नहीं होते हैं, जब तुम संकट में फस जाओगे तो खिसक जाएंगे, ये दोस्त नहीं हैं, ये छिपे भी धोके बाज़ दूस्मन ही होते हैं, दोस्त हमेशा आपका साथ देता है जब असली मंजनु ने सुना कि लेला बीमार है खून की जरूरत है बागता हुआ आया होटल मेनेजर ने कहा मेरे शरीर में जितना खून है सब निकालो मैं दूद नहीं पिऊँगा लेकिन खून देतोगा बोले इसका फोटू लेलो यही असली मंजनु है खून की तो जरूरत नहीं इसी को दूद पिलाओ धीरज धर्मे मीत्रे अरुनारी आपतिकाल परक्खिये चारी इस्त्री की परिच्छा भी दुख के समय होती है जिस समय आप संकट में हो आपका धन भी आपके हांस से चला गया हो गरीबी आ गई हो संसार ने छोड़ दिया हो शरीर में बीमारी आ गई हो परिवार भी किनारे हो गया हो उस समय भी जो पत्नी न छोड़े उसी पत्नी का नाम धरम पत्नी है और उसी को कहा जाता है कि वो पत्नी के वल पत्नी नहीं है वो मित्र भी है मंत्री भी है माहरदें भी है जो संकट में पत्नी को छोड़ती नहीं है ऐसी पत्नी पत्नी धरम की परिछा भी कठिन घड़ियों में होती है ऐसे तो सभी लोग धार्मिक है सवहरहर गंगे लेकिन कुछ ऐसी परिस्थती आ जाए तो आपका धर्म बचेगा की नहीं बचेगा पिता का धर्म, पुत्र का धर्म, मा का धर्म, बेहन का धर्म, गुरू का धर्म शिश्य का धर्म, डॉक्टर का धर्म, मरीश का धर्म, ड्राइवर का धर्म, बंडारी का धर्म, बेहन का धर्म, बेटी का धर्म, बेटे का धर्म सब के धर्म इतने हैं, एक आदमी के शाथ में अनेक धर्म चुड़े भी है जिस समय आपके पिताजी बहुत बीमार हो तुम्हें सूचना मिले पुत्र का धर्म निभाने के लिए तुम आज सको तो समझ लो आप धर्मिक बिखती हो उस समय इधर उधर कर जाओ तो समझ लो धर्म से तुम विचलित होगे धर्म कोई ऐसी चीज नहीं जो किसी बक्से में बंद होता है धर्म उशी का नाम है जो मां तुम्हारे कर्म से होकर गुजरता है वही धर्म बनता है इसलिए कभी धर्म मत छोड़ना धर्म ही तुम्हारा अंतिम साथी है नीती शास्त्र में जानक्य ने कहा है कि बिद्या मित्रम प्रवासेशु भर्या मित्रम ग्रहेशुचा ब्यादितस्य सुधम मित्रम धर्मो मित्रम मृतस्यचा बिद्या बिदेश में तुम्हारे साथ मित्र का काम करती है पेशा खो सकता है थैला खो सकता है सामान खो सकता है साथी छूट सकते है लेकिन जो तुम्हारे पास बिद्या है अनभो है कला है एबिलिटी है क्वालिटी है केपिसिटी है वो तुम्हारा शाथ देती है बिद्या मित्रम प्रवा सेशु भार्या मित्रम ग्रिश्चा और घर ग्रिश्टी में तुम्हारा मित्र तुम्हारी पत्नी है वो दोस्त का काम करती है बीमारी के समय मित्र दवाई है व्यादिता स्यस्धम मित्रम और मृत्व के समय तुम्हारा मित्र यदी कोई है तो वो केवल धर्म है धर्म ही मृत्व के बाद इस जीव के साथ में जाता है इसलिए धर्म कभी नहीं छोड़ना चाहिए धर्म की राह पर सदेव चलना चाहिए एक पाँच मिनट का और प्रसंग है कि जिस समय लच्छमन को सकती बान लगा सुशेन बैद्य को लाया गया तो सुशेन बैद्य से राम ने कहा कि लच्छमन का ट्रेटमेंट कीजी तो सुशेन बैद्य ने तरक किया कि मैं रामण का नमक खाता हूं रामण का बेद्य हूं और रामण की दुश्मन का हिलाज करूं तो ये धर्म के खिलाब है अगर आप कहो तो मैं धर्म करूं मैं तो नहीं करूंगा तो राम ने उत्तर दिया क्या? अरे सुशेन ये लच्छमन नहीं धर्म की नाम पर तो सब कुर्बान है अगर इसी बात कहते हो तो लच्छमन का ट्रीट्मेंट मत करना राम के सब्द है हर चीज इस जगत की कुर्बान धरम पर है और हर चीज इस जगत की कुर्बान धरम पर है धन मकान संपदा जीजान धरम पर है धनमकान शंपद जीजान धरंपर है कालो के घर बिके थे पुर्खे हमारे जाकर मेरे पूरवज हरिश्यंद्र सत्य धर्म को पालन करने के लिए कालो डोम के घर बिक गए थे मैं उस बंजसज की संतान हूँ सुसेंड बैदे तुम क्या समस्ते हो कालो के घर बिके थे पुर्खे हमारे जाकर और रगुकुल की ये जो संपद संतान धरंपर है हर चीजी सजगत की कुर्बान धरंपर है धनमकान संपद जीजान धरंपर है हर चीजी सजगत की कुर्बान धरंपर है सुसेंड बैदे अगर चांस मिला वक्त मिला जरूरत पड़ी तो आपको मैं दिखाऊंगा क्या आप सर्य अगर मिला तो दिखलाएगा ये रागो भाई सहित सोयंभी बलिदान धरंपर है हर चीजी सजगत की कुर्बान धरंपर है धनमकान संपद जीजान धरंपर है आज का आदमी शेकेंड हेंड चपल को देख करके भी धरंपर से डिख जाता है जाते हैं सत्संग सुनने वहां से पुराने चपल किसी के चुरा लाते है इतना लोग तो कमजोर हो गया थे धरंपर शत्संग में कभी किसी की एक सुई भी नहीं लेना चाहिए उसे सत्संग का मान हो जाता है जो संद कथा कह रहे हैं उनकी मरियादा भी कम हो जाती है बहुत बड़ा पाप लगता है सत्संग में किसी का सो ना मिल जाए उसको भी उठा कर देता है तो क्या दूसरी जगे चुराना चाहिए कहीं भी नहीं चुराना चाहिए क्या चोरी करना है जितना आपके करम भाग में होगा वो मिलेगा जो भाग में नहीं है चला जाएगा चोरी मत करो हर चीजी सजगत की कुरुबान धरम पर है धन मकान संपद जीजान धरम पर है अभाई सहित स्वयंभी बलिदान धरम पर है राम की बातों को सुनकर के सशेंड बेद्ध उठकर खड़ा हो जाता है और कहता है हे राम यदि तुम अपना धरम नहीं छोड़ सकते हो तो मैं भी बेद्ध हूँ बेद्ध का धरम होता रोगी का इलाज करना चाहे अपना हो या पराया चाहे मित्र हो या शत्र रोगी है तो उसका इलाज करना बेद्य का इस्पेसल धर्म होता है मैं अपने इस्पेसल धर्म से लच्छमण का इलाज करता हूँ आप अपना धर्म निभाव में अपना धर्म निभाव में अपना धर्म निभावगा लच्छमण अच्छे हो जाते है सज्जनों बहुत शार ग्यान की बाते आपकी बीच में प्रिशित किया हूँ आपने बड़ी ध्यान सी प्रेम पूर्बक स्रमण किया है याद करना अर्ब खरवनो द्रब्य हुदे अस्तलो राज भक्ति महातमना तुले इसब कवने काज धन्वान बनना गुनाह नहीं है राजपद को समालना बुरा नहीं है लेकिन भक्ति छोड़ देना सब गुनाह करा देता है भक्ति करना धर्म की राह पर चलना सत्संग में रोज डुपकी लगाना परश पर प्रेम से बहना अपने घर को मंदिर और आश्रम समझना खोब उन्नती भी करना अच्छा मकान बनाना अच्छी बिजनिस करना अच्छे परिवार को संसकार देना